ओम नमः शिवाय दोस्तों, आपका मेरे YouTube channel Bhakti Ki Murti में स्वागत है। आज मैं मां महागौरी की कथा लेकर आई हूँ। नवरात्रि के आठवें दिन महागौरी की पूजा की जाती है। एक पौराणिक कथा के अनुसार पर्वतराज हिमालय के घर पर माता पार्वती ने पुत्री के रूप में जन्म लिया और शिव को पति रूप में पाने के लिए कठोर tapasya की। पहले तो माता ने जल त्याग दिया और फिर निराहार होकर tapasya की, जिसके कारण गर्मी, सर्दी, बरसात में तप करने के कारण हजारों वर्षों तक कठोर तप करने के कारण उनका रंग काला पड़ गया। फिर भगवान शिव प्रसन्न हुए और उन्हें पत्नी के रूप में स्वीकारा और माता के शरीर को गंगा जल से पवित्र कर कांतिमय बना दिया, जिससे माता का शरीर गौरवर्ण हो गया। इस स्वरूप में माँ को महागौरी कहा गया। दूसरी पौराणिक कथा भी है, जब माता ने राक्षसों का वध किया तो उन्होंने काली का रूप लेकर किया। तो एक दिन महादेव पार्वती कैलाश पर्वत पर बैठे थे, तभी भगवान शंकर ने माता को कह, काली कहकर पुकारा। तो माता क्रोधित हो गई और माता tapasya करने लगी। जब माता उस समय tapasya कर रही थी, कई वर्ष बीत गए। फिर भगवान शंकर ने उन्हें आशीर्वाद दिया। तब माता ने tapasya पूरी कर मानसरोवर में स्नान किया, जिससे माता का शरीर गौरवर्ण का हो गया। फिर वे माँ गौरी कहलाई। माँ गौरी के इस स्वरूप को अन्नपूर्णा ऐश्वर्य प्रदायिनी कहा जाता है। माँ की चार भुजाओं में त्रिशूल और डमरू विराजता है। शंख, चंद और कुंद के फूल से उनकी उपमा की जाती है। इस दिन माता को गुड़हल का फूल चढ़ाना चाहिए और मिठाई का भोग लगाना चाहिए, जिससे सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है तथा सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। माता की बाकी दिन की तरह ही पूजा करनी चाहिए और अंत में आरती करनी चाहिए।